नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम समझेंगे SME IPO और IPO के बारे में। दो IPO जो यहाँ पे ओपन है अभी, kaushalya and kay cee energy, ये दोनों में समझेंगे कि क्या इसमें इन्वेस्ट करना चाहिए, इसमें pros and cons कौन सा रहता है। नॉर्मल जो IPO रहता है उसमें ज़्यादा रिस्ट्रिक्शन होता है, यहाँ पे गाइडलाइन को फॉलो किया जाता है, मिनिमम जो बीड है वो आपको दिए जाते हैं रिटेलर को। SME में क्या होता है, जो स्मॉल एंटरप्राइज होती है उसको थोड़े रिलैक्स गाइडलाइन में इश्यू किया जाता है और ये जो इश्यू रहता है वो उसको आप लॉट में बाय कर सकते हो। आप चौदह हज़ार पंद्रह हज़ार की मिनिमम पे उसको अप्लाई नहीं कर सकते हो। आपको वहाँ पे जो कंपनी ने डिसाइड किया है एक लाख या एक लाख बीस हज़ार, उस हिसाब से आप लॉट के हिसाब से बाय कर सकते हो और सेल भी आपको लॉट के हिसाब से ही करना पड़ेगा। ये एक यहाँ पे ड्रॉबैक्स ड्रॉबैक्स रहता है IPO और SME IPO में। पर इसका अगर देखेंगे तो रेशियो जो हमारा लास्ट ईयर जितने आए आए थे SME, अगर उसका आप देखते हो यहाँ पे तो उसका जो रेशियो है विनिंग रेशियो वो 80 से 85% रहता है और उसका जो लॉस है वो करीबन 15 से 20% के बीच में इसका रहता है। इसमें अगर देखें तो लास्ट ईयर यहाँ पे जो अभी जो नंबर दिया गया है इस वेबसाइट के हिसाब से कि नंबर ऑफ जो अभी तक आए हैं एनएसई और बीएसई के 182 थे, जिसमें से 134 लिस्टेड गेन में हुआ था, 39 लॉस में। एंड ऑफ द डे 143 को गेन में क्लोज हुआ था और 30 ओनली ये लॉस में क्लोज हुए थे। तो इस हिसाब से अगर आप देखोगे तो आपको पता चलेगा कि विनिंग रेशियो इसमें रहता है। इसमें अभी आपको क्या देखना होता है कि आपको उसका फंडामेंटल देखना होता है। ये अगर वेबसाइट है जो चित्तौड़गढ़ करके है, जहाँ पे आप यूज़ कर सकते हो, आपको पूरा डिटेल इसमें मिल जाएगा। तो जैसे ही आप यहाँ पे स्टडी करते हो तो आपको पहले देखने को मिलता है कि ये कितने प्राइस पे है, इसका लॉट साइज़ कितना है। जैसे कि यहाँ पे आपका मिनिमम लॉट साइज़ होगा 1600, तो ये 1600 आपको यहाँ पे हाँ वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड का जो है वो अप्लाई करना पड़ेगा। यहाँ पे आपको पूरा डिटेल दिया जाता है, लिस्टिंग कब होगा और वो सब। फिर आता है कि फ्रेश इश्यू या ऑफर फॉर सेल इश्यू ये क्या रहता है। हमारे लिए जो इम्पोर्टेंट रहता है वो हमें यहाँ पे देखना है कि रिटेल का जो परसेंटेज है 33% दिया गया है। ब्लॉकिंग पीरियड भी हमें देखना है कि जो यहाँ पे एंकर इन्वेस्टर है उनका लॉकिंग पीरियड कितना है, जैसे यहाँ पे 30 डेज एंड 90 डेज है। अब उसके नीचे हम जाएंगे तो हमें ये देखना है कि उसका जो पास्ट परफॉर्मेंस है, जैसे कि आप यहाँ पे देखते हो इसका प्रॉफिट इन यानी एसएस जो है इंक्रीज होता है, रेवेन्यू इंक्रीज हो रहा है, प्रॉफिट भी इंक्रीज हो रहा है, नेटवर्थ भी इंक्रीज हो रहा है। जो चीज़ यहाँ पे आपको देखनी है कि यहाँ पे रिजर्व एंड सरप्लस है वो यहाँ पे 2000 है, उसका टोटल बोरोइंग करीबन उससे डबल से ऊपर है। तो ये आपके लिए ध्यान में होना चाहिए कि इसमें आपको देखेंगे तो आपको थोड़ा सब्सक्रिप्शन कम देखने को मिलेगा क्योंकि यहाँ पे इसका जो बोरोइंग है वो ज़्यादा है। पर कई बार क्या होता है कि जो कोई भी बिजनेस ग्रो करता है तो उसका पहले इनिशियल टाइम पे उसका बोरोइंग रहता है।
फिर आता है यहाँ पे, तो हमें यहाँ पे देखना है कि ये पर्पस क्या है इसका। इसका पर्पस है कि रीपेमेंट ऑफ अनसिक्योर्ड लोन। तो पॉसिबल है कि यहाँ पे कैश क्रंच हो सकता है इस कंपनी में ऑपरेशनल रन करने के लिए, तो ये इश्यू यहाँ पे लाया गया है। Funding for working capital requirement, तो ये दो चीज़ हमें यहाँ पे नोटिस करना है। फिर नीचे आके जब देखते हो तो आपको पता चलता है, ये स्टार्स में बिलीव मत करना क्योंकि यहाँ पे कई बार पेड भी रहता है। तो यहाँ पे जैसे व्यू है, ब्रोकर्स ने व्यू दिया है, मेंबर्स ने नहीं दिया है। तो ये जो दो अभी करंट है जो ओपन, उसमें से मुझे जो एक पसंद है वो एक के ई करके है। ये जो है kay cee energy है, ये क्या करता है कि जो अपना पावर का जो सप्लाई रहता है उसका केबल और टावर का ये यहाँ पे इसका कॉन्ट्रैक्ट रहता है। राजस्थान जो गवर्नमेंट है इलेक्ट्रिसिटी इलेक्ट्रिसिटी उसका यहाँ पे इसका काफ़ी अच्छा सा योगदान है इस कंपनी का। इसका मिनिमम लॉट साइज है 2000, प्राइस आपको 54 के हिसाब से यहाँ पे डालना पड़ेगा। वन लाख एट थाउजेंड के आसपास यहाँ पे पहुँचता है। इसका ओपन रेट है और ये क्लोज जनवरी को सेकंड को होगा, लिस्टिंग होगा इसका फिफ्थ को। इसमें क्या होता है कि आपका जो ये इसमें भी लक के हिसाब से ही काम करता है, आपको प्रोपोर्शनेट के हिसाब से आपको यहाँ पे अलॉट किया जाएगा। फिर आता है यहाँ पे नीचे सिमिलर 33.29% है टोटल। इसका जो twenty nine lakh fifty thousand इसके जो शेयर्स है वो प्रमोटर रिलीज कर रहा है IPO में। इसमें से एंकर इन्वेस्टर है उन्होंने यहाँ पे 27% एग्जिट कर रहे हैं। फिर आता है उनका मार्केट मेकर्स शेयर ऑफर, वो आता है 6.44%, क्यू आई बी है, एन आई आई है। तो मार्केट मेकर्स में देखोगे तो यहाँ पे ये जो है गिरिराज स्टॉक्स ब्रोकिंग करके है। फिर आते हैं नीचे यहाँ पे देखेंगे तो शेयर ऑफर है, lock in 50 days and 90 days है। ज़्यादातर देखोगे तो आप 90 डेज तक जो भी एंकर लॉक इन रहता है वहाँ तक प्राइस को होल्ड किया जाता है। अब बात करते हैं नीचे में, तो यहाँ पे देखोगे तो company undertake engineering, procurement and construction project for the government entity such as Rajasthan Rajya Vidyut. <clears throat> फिर आता है यहाँ पे the company service portfolio including the handling, erection, testing and the commission of equipment and material of power transmission. तो ये पावर के लिए अच्छा है। और जो आपको पता है कि हमारा देश जो इंडिया है वो काफ़ी आगे ग्रो कर रहा है, तो इसमें हमें इलेक्ट्रिसिटी की ज़रूरत पड़ेगी और ऐसी कंपनी की ज़रूरत पड़ेगी जो ये बिजनेस में है। अब इसकी बात करते हैं एसेट की, जो 21 में था वहाँ पे आपको कंटिन्यू ग्रोथ देखने को मिल रहा है। ये जो है लास्ट थ्री मंथ्स का यहाँ पे दिया गया है, जून तक का। इसका भी देखेंगे एसेट्स, प्रॉफिट और नेटवर्थ और reserve and surplus and total borrowing. तो आप देखोगे तो आपका यहाँ पे रिजर्व है, सरप्लस है, वही उसका टोटल बोरोइंग यहाँ पे हो रहा है। ये जो है कंपनी ये भी यहाँ पे बता रही है कि पैसा ये जो ले रही है उसका यहाँ पे यूज़ करने वाली है requirement for the company, funding the working capital requirement for the company and general corporate purpose. तो ये दो है। ये फंडामेंटल देखते हैं तो थोड़ा यहाँ पे बेटर लग रहा है compare to the logistic company. तो ये आप अगर किसी को इश्यू अप्लाई करना है तो इसको आप एक बार ध्यान में रख सकते हो। और यहाँ पे ब्रोकर और मेंबर दोनों का यहाँ पे एक एक यहाँ पे वोट मिला हुआ है कि आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ कि ये छोटा सा वीडियो आपको पसंद आया होगा और अगर किसी को ज़्यादा इसका डिटेल में जाके रीड करना है तो आप यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स, अलॉटमेंट और ये सब में जाके रीड कर सकते हो। थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं नए वीडियो में। Take care, bye bye.